हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-101 का UNIT 6 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे रोमन साम्राज्य का। रोमन साम्राज्य का ये पार्ट टू होने वाला है। पार्ट वन में पहले ही करवा चुका हूँ। पार्ट वन के अंदर मैंने पढ़ा था कि रोमन साम्राज्य का विकास किस प्रकार से हुआ, रोमन साम्राज्य का आरंभिक काल में विस्तार की नीति किस प्रकार की थी, ये हमने पढ़ा था। और यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी रहता है आपके एग्जाम के अंदर में, कई बार पूछा भी गया है। आज की इस वीडियो के अंदर में हम बात करने वाले हैं प्राचीन रोम के अंदर में दास प्रथा का विकास किस प्रकार से हुआ, दास प्रथा था क्या, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। दूसरा टॉपिक हमारा रहेगा रोमन साम्राज्य के नागरिक व्यवस्थाओं का, नागरिक को किस प्रकार से बांटा गया था, किस किस समूह में बांटा गया था, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तीसरा टॉपिक हमारा रहेगा नागरिक सभाओं से रिलेटेड कि जो सभा बनाई गई थी वो कौन से नागरिक के लिए किस प्रकार की सभा थी, कौन सा नागरिक किस सभा में पार्टिसिपेट कर सकता था, उसका रोल क्या था, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ अपने पहले टॉपिक का, प्राचीन रोम में दास प्रथा के बारे में, तो दास प्रथा का जो क्वेश्चन होता है सबसे पहले कंपैरिजन बेस्ड क्वेश्चन बनकर आता है। कंपैरिजन बेस्ड क्वेश्चन क्या होता है, जहां पे हम कंपेयर करते हैं एक दूसरे से। अब यहाँ पे प्राचीन रोम के अंदर में दास प्रथा को आप कंपेयर किससे करोगे, तो यहाँ पे यूनानी रोमन यूनानी दास प्रथा से आपको कंपेयर करना है। यूनिट फिफ्थ के अंदर में आपने यूनानी दास प्रथा के बारे में पढ़ा था, तो यहाँ पे क्वेश्चन ये बनकर आता है यूनानी और रोमन दास प्रथा के बीच में समानताएं क्या हैं, विभिन्नताएं क्या हैं, इस तरह के क्वेश्चन बनकर आता है। दोनों के बीच में सिमिलरिटीज और डिफरेंसेस को पूछा जाता है यूनानी और रोमन दास प्रथा के बीच में। कई बार इंडिविजुअल क्वेश्चन भी बनकर आता है कि यूनानी दास प्रथा को बताइए, रोमन दास प्रथा को बताइए। तो यूनानी दास प्रथा को तो आप पढ़ चुके हो, अब हम रोमन दास प्रथा यहाँ पे कवर करने वाले हैं। अब देखो, एक सिनेरियो अपने माइंड में क्लियर चेक करके चलो। आपने को मैंने फर्स्ट पार्ट में समझाया कि रोमन साम्राज्य ने, ठीक है, रोमन साम्राज्य अपना विस्तार किस प्रकार से किया, विकास किस प्रकार से किया। तो विस्तार की नीति किस प्रकार की होती है किसी भी राज्य की, कि ये क्षेत्र आपका है, आपको विस्तार करना है, तो आप क्या करोगे, आगे वाले क्षेत्र पे युद्ध का आगाज करोगे और उसको अपने अधीन लेते चले जाओगे। ठीक है, ये युद्ध लिया आपने, इतना बड़ा क्षेत्र हो गया, फिर वापस आपने युद्ध किया, फिर से वापस से आपका जो क्षेत्र का आकार है वो बढ़ गया, फिर से युद्ध किया, ये क्षेत्र का आकार बढ़ गया। तो इस प्रकार से सेम नीति रही रोमन साम्राज्य के भी अपने साम्राज्य का विस्तार करने के लिए। जब इस प्रकार की नीति अपनाई जाती है तो जो भी क्षेत्र को, मान लो ये वाला क्षेत्र था अपना, ठीक है, इसके बाद यहाँ पे जब युद्ध किया तो इस क्षेत्र में रहने वाले जो लोग थे उस पर भी तो इनका आधिपत्य हुआ, क्षेत्र के साथ साथ में, जमीन के साथ साथ में, संसाधनों के साथ साथ में उन लोगों पे भी इनका आधिपत्य हुआ। और वही लोग जो थे जिनको जिनके ऊपर में इनका आधिपत्य हुआ वो क्या कहलाते हैं, दास कहलाते हैं। तो इस प्रकार से जो रोमन साम्राज्य जब अपना विकास कर रहा था तो उस दौरान में क्या हुआ, जो रोमन साम्राज्य के अंदर में दास प्रथा था वो अपने चरम पर पहुंच जाती है। ठीक है, उसके साथ साथ में आप देखोगे रोमन साम्राज्य में विकास की संभावना के साथ साथ में दास की प्रथा जो थी उस किस प्रकार से बढ़ोतरी हुई, उसका सबसे बड़ा रीजन क्या रहता है कि जो अभिजात वर्ग था, जैसे जैसे अभिजात वर्गों के पास, एलिट वर्गों के पास जमीन आती है, जायदाद आता है, जमीन आता है, तो उन जमीनों पे काम करने के लिए दासों की जरूरत पड़ती है। ठीक है, और उसके कारण से क्या होता है, ज्यादा से ज्यादा लोगों को वहां पे दास बनाने की कोशिश की जाती है। और रोमन साम्राज्य में जो अभिजात वर्गों के पास जमीन हुआ करता था वो बड़ी थोड़ी बड़ी मात्रा में हुआ करता था। अगर आप वही यूनानियों से कंपेयर करोगे तो वहां पे उनके पास जमीन थोड़ी छोटी होती थी, जिसके कारण से वहां पे दासों का जो स्कोप होता था, जो संभावनाएं होती थी, वो बहुत कम देखी जाती हैं। पर रोम के अंदर में सेम विपरीत यहाँ पे देखा जाता है। ठीक है, तो जो अभिजात वर्ग था, जब पश्चिमी इलाकों के अंदर में रोमन साम्राज्य का विस्तार होता है तो अभिजात वर्गों के पास जमीन मिलती है जिनका आकार बहुत बड़ा हुआ करता था, और इन जमीनों को, जो इन जमीनों के जो आकार हुआ करते थे, भूमियों के आकार को, इनको यहाँ पे लेटिफूडिया के नाम से जाना जाता था। जो ये लेटिफूडिया होते थे, यहाँ पे खेती की जाती थी, दासों को रखा जाता था और उनसे खेती करवाई जाती थी। ठीक है, और यहाँ पे ये देखोगे अगर यूनान से आप कंपेयर करोगे तो यूनान के अंदर में जो खेतों का आकार होते थे वो छोटे होते थे। ठीक है, जिसके कारण से यूनान के अंदर में ये भी कहा जाता था कि दासों की जो संभावनाएं थी वो कम थी, जबकि रोमन साम्राज्य में लेटिफूडिया बहुत सारे दासों से काम लिया जाता था। लेटिफूडिया क्या होता है, तो जो खेत होते थे उसको लेटिफूडिया कहा जाता था, और खेतों पे किसका अधिकार होता था, तो जो अभिजात वर्ग था, जो एलिट वर्ग था, उसका अधिकार वहां पे देखा जाता है। इस दौरान के अंदर में जो बंदी बनाए जो लोग होते थे ना, जैसे युद्ध हुआ, कहीं पे कुछ और चीजें हुई, तो जो भी लोग बंदी बनाए जाते थे उनको ही दासों के रूप में उपयोग किया जाता था। दासों को साम्राज्य के अंदर में संपत्ति के समान समझा जाता था। संपत्ति के समान समझने का अर्थ क्या होता था कि बाजारों में उन्हें बेचा या खरीदा जा सकता था। रोमन साम्राज्य में दासों को सर्वस्व शब्द का उपयोग किया जाता था, उनको सर्वस्व शब्द के तौर पे ट्रीट किया जाता था, उनको सर्वस्व शब्द उपयोग किया जाता था उनके लिए। दासों की जो उपयोगिता होती थी रोमन साम्राज्य की अर्थव्यवस्था के अंदर में, वो हर क्षेत्र में बनी हुई थी, हर फील्ड में उसका उपयोग किया जाता था। अलग अगर आप बात करोगे कहाँ कहाँ उपयोग किया जाता था, तो कृषि के लिए, खनन के लिए, हस्तशिल्प के लिए और भी अन्य क्षेत्रों के अंदर में दासों का उपयोग किया जाता था। हस्तशिल्प उद्योग के अंदर में 90% जो काम होता था वो दासों से ही करवाया जाता था। इसके अतिरिक्त दासों का जो उपयोग होता था सरकारी दफ्तरों के अंदर में लिपिकों के काम के लिए भी उपयोग किया जाता था। खेतों में और खदानों के अंदर में जो काम करने का जो तरीका होता था दासों का, उसमें दासों को जंजीरों से बांध कर रखा जाता था। ठीक है, यहाँ पे कई सारी आप मूवी देखोगे, ठीक है, जहाँ पे एक स्पार्टा करके मूवी आती है, उसके अंदर में भी बताया जाता है कि दासों के साथ में किस प्रकार से बिहेव किया जाता था, किस प्रकार से एरिना के अंदर में रोम में लड़वाया जाता था। एरिना क्या होता है, एक तरह का स्टेडियम, जहाँ पे जो दास होते थे उनको बुला के लाया जाता था, उनको पकड़ के लाया जाता था और एरिना के अंदर में दो दासों का आपस में फाइट करवाया जाता था और जो जीतता था उसको फिर आगे सेलिब्रेट किया जाता था। मतलब एक तरह से मौत का जंग वो लड़ते थे। कई तरह की मूवी है, स्पार्टा करके एक मूवी है जो वेब सीरीज है पूरी, उसको आप देख सकते हो, जहां पे आपको बहुत सारा आइडिया मिलेगा कि दासों की उस समय स्थिति किस प्रकार की होती थी, वो भी आपको समझ में आएगा। साथ साथ में यहाँ पे देखोगे रोमन साम्राज्यों में दासों के ऊपर में कड़ा नियंत्रण रखा जाता था, उन पर अलग अलग तरह के अत्याचार किए जाते थे जिससे दास उनके कंट्रोल में रहे। क्योंकि कई बार क्या होता था, दास उनसे बगावत करते थे, विद्रोह करते थे, जिसके कारण से उनके ऊपर अत्याचार किया जाता था, उन पर नियंत्रण रखा जाता था, उनको जंजीरों में बांध कर रखा जाता था जिससे वो भाग ना सके, उनके वो उनके कंट्रोल में रहे, इसके कारण से ये चीजें की जाती थी। दासों को अलग अलग रखा जाता था, जो भी एक दास दूसरे दास के पास नहीं रखता था, अलग अलग रखा जाता था। इसका सबसे बड़ा रीजन क्या था कि दासों दासों के बीच में कभी भी एकता ना हो पाए, ठीक है, जो एकता ना हो, आपस में मिलजुल ना पाए, इसके कारण से रखा जाता था। क्या पता वो मिले तो फिर वो विद्रोह का किसी तरह से आगाज ना करे, आपस में किसी तरह से बगावत ना करे, इसके कारण से भी यहाँ पे दासों को अलग अलग रखा जाता था। राज्य के कड़े नियंत्रण होने के बावजूद इन दासों ने तीन बार विद्रोह किया। रोम के अंदर में तीन बार दासों का विद्रोह देखने के लिए मिलता है। पहला विद्रोह अगर आप देखोगे तो सिसिली में मिल जाता है, जो एक से लेकर 132 ईसा पूर्व के बीच में हुआ। दूसरा विद्रोह 104 से लेकर 102 ईसा पूर्व के बीच मिल जाता है। और तीसरा विद्रोह 73 से लेकर 71 के बीच में यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और ये सारे विद्रोह बहुत ही हाई फाई देखे जाते हैं, जबरदस्त के तौर पे देखे जाते हैं। इसका इंपैक्ट भी रोमन साम्राज्य के ऊपर में गहरा पड़ता है। इस विद्रोह को सपाटा विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है और इसी सपाटस के नाम से एक वेब सीरीज भी है, आप देख सकते हो, जहाँ पे जो दास होते थे उनका उपयोग किस प्रकार से रोम के अंदर में किया जाता था, किस किस तरीके से उनका उपयोग किया जाता था, वो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे कापुआ, कापुआ में अधिक नेल्स के निकट हुआ। ठीक है, जो मतलब ये जो विद्रोह होते थे सबसे ज्यादा से कहाँ पे देखा गया, कापुआ और नेल्स नेपल्स के निकट में सबसे ज्यादा विद्रोह यहाँ पे देखे जाते हैं। इस विद्रोह की जो बड़ी निर्दयता के साथ में कुचल दिया गया। ठीक है, जो एलिट वर्ग था उन्होंने इस विद्रोह को कुचला, दबाया। ठीक है, और बड़ी निर्दयता के साथ में उसको दबाने की कोशिश की जाती है। प्राचीन रोमन साम्राज्य में अधिक संख्या में दासों का उपयोग किया जाता था। सबसे ज्यादा जो दासों का उपयोग देखा जाता था, यूनान से कंपैरिजन करोगे या कहीं और से कंपैरिजन करोगे तो रोम के अंदर में सबसे ज्यादा दासों का उपयोग हुआ। उसी समय पे साम्राज्य के अंदर में इतने दासों का उपयोग नहीं होता था। मतलब किसी भी साम्राज्य का अगर आप बात करके चलोगे, जो मैंने अभी पहले भी बोला, तो यहाँ पे नहीं देखने के लिए मिलता जहाँ जितना रोम के अंदर में माना जाता था। इसलिए कहा जाता है कि यूनान की जो दासों को मुक्त मतलब मुक्त समाज नहीं था। यूनान भी दोस्तों रोम की तरह दासों से मुक्त नहीं था, बल्कि यहाँ पे दास समाज था, पर यहाँ पे दासों को कुछ अधिकार भी दिए जाते थे। ठीक है, पर रोम के अंदर में वो अधिकार नहीं मिलते थे। इसे दास समाज इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके उत्पादन और व्यापक पैमाने के तौर पे दासों से काम लिया जाता था। जितना भी अर्थव्यवस्था के अंदर में उत्पादन होना है, किसी क्षेत्र में काम करना है, किसी भी अर्थव्यवस्था के अंदर में जो भी योगदान होगा वो दासों का मेन रोल वहां पे माना जाता था। ठीक है, इसके कारण से रोम के अंदर में दासों की बढ़ोतरी होती चली जाती है। देखो सबसे बड़ा रीजन क्या है, आज के समय कई बार हमारे जो टीचर हुआ करते थे, मेरे जो टीचर थे वो कहते थे कि सारे बच्चे क्लास में तीस बच्चे हैं, तीसों के तीस बच्चे एकदम हाई फाई पढ़ने वाले, एकदम तेज इंटेलिजेंट है, सारे I S I P S बन जाएंगे। तो I S I P S का ड्राइवर भी तो उसको ही चाहिए ना बनने के लिए। ठीक है, सारे एकदम प्रधानमंत्री बन रहे, तो भाई प्रधानमंत्री बन जाएंगे सारे, तो वोट कौन डालेगा? उसको इलेक्शन में लड़ने वाला भी तो बंदा चाहिए ना, कोई सपोर्ट करने वाला भी बंदा चाहिए ना, रैली करने में भाग लेने वाला भी बंदा चाहिए ना। ठीक है, सब केजरीवाल नहीं बन सकते ना, सब I S I P S नहीं बन सकते ना, सब डॉक्टर नहीं बन सकते ना। तो वहां पे ये कहा गया कि हर क्षेत्र में लोगों की जरूरत है, इसके लिए क्या होता है कि अलग अलग तरीके से दास तैयार किए जाते हैं, ये हमारे टीचर बोलते थे। ठीक है, तो रोम के अंदर में क्या होता था कि जितने भी एलिट वर्ग है, ठीक है, जो अभिजात वर्ग है, उनके पास जमीन ज्यादा है, जितना ज्यादा है, तो वो थोड़ा ना खेत में खुद काम करने जाएंगे, कहाँ से लाएंगे लोग? तो जो दास बनाए जाते थे, जो बंधक बनाए जाते थे, उनका उपयोग किया जाता था। उनका एक मेंटेलिटी ये भी था कि अगर हम उनका उपयोग करेंगे, जितनी बड़ी मात्रा में उपयोग करेंगे उतना ज़्यादा हमारे पास पैदावार होगा। ठीक है, हम उतना ज़्यादा हम अपनी अर्थव्यवस्था को ग्रो कर पाएंगे, उतनी ज़्यादा अर्थव्यवस्था को हम आगे बढ़ा पाएंगे। ये भी उनकी एक मेंटेलिटी हुआ करती थी।
अगर आप रोम और यूनानी दास प्रथा को देखोगे तो रोमन दास प्रथा के अंदर में दासों के ऊपर में पाबंदियां ज्यादा थी, ठीक है, वो अपना बच्चा पैदा नहीं कर सकते थे, एक साथ नहीं रह सकते थे, ठीक है, एक दूसरे से बातचीत नहीं कर सकते थे, फिर भी वहां पे तीन बार विद्रोह देखने के लिए मिलता है। पर वहीं पर यूनानी अगर दास प्रथा की बात करोगे तो उनको थोड़ी सी स्वतंत्रता मिलती थी, वो आनुवांशिक आधार पर तो रहते थे कि उनके बाद उनका पुत्र भी दास बनेगा। सेम चीज रोम के अंदर में भी देखा जाता है कि उनके बाद उनका पुत्र भी दास बनेगा। पर यूनान के अंदर में आप देखोगे तो उनको बच्चा पैदा करने की स्वतंत्रता होती थी, ठीक है, शादी करने की स्वतंत्रता होती थी, वो घर में रहने की स्वतंत्रता होती थी, एक साथ रह सकते थे। पर यहाँ पे रोम के अंदर में ये चीजें नहीं देखी जाती हैं, आपको ये भी समझना है, ठीक है, समझ में आता है। तो दास प्रथा वाला क्वेश्चन आपको क्लियर हो जाता है, यहाँ पे इस तरीके से कर सकते हो। सेकंड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन आपका हमारा आता है पेट्रिशियन और प्लेबियन क्या होता है, इसके बारे में यहाँ पे पूछा जाता है। देखो ये दोनों क्या होते थे, एक नागरिकों का समूह होता था। पेट्रिशियन अलग हो गया, प्लेबियन अलग हो गया। प्लेबियन और पेट्रिशियन ये दो अलग अलग समूह होते थे। और ये जो दोनों क्वेश्चन है ना, यहाँ पे एक ये वाला क्वेश्चन हो गया और दूसरा नीचे आपका सभाओं वाला जो क्वेश्चन आता है, ये दोनों क्वेश्चन क्या होते हैं आपको टिप्पणी बेस पे आते हैं, टिप्पणी लिखने के लिए आते हैं। तो इसको हम फटाफट क्लियर करते हैं और समझते हैं क्या होता है। रोमन साम्राज्य में जो नागरिक होते थे स्थायी रूप से दो श्रेणियों में बटे होते थे। नागरिकों की एक श्रेणी हुआ करती थी जिसको पैट्रिशियन और प्लेबियन के तौर पे जाना जाता था, ठीक है। एक तरह से आप ये चलो जैसे अमीर वर्ग और नीचे निम्न वर्ग होता है ना, उच्च वर्ग और निम्न वर्ग, वो इस तरीके से यहाँ पे पैट्रिशियन और प्लेबियन करके बोला जाता है। पैट्रिशियन जो था संप्रभात अनु अनुवांशिक था और सीमित समाज था, ठीक है, ज्यादा बड़ी मात्रा में नहीं था पर अनुवांशिक तौर पे था, मतलब क्या मेरे बाद मेरा पितृ, मेरे बाद उसके बाद उसका पुत्र, ठीक है, इस तरह से अनुवांशिक आधार पर वो समाज चलता था और सीमित समाज के तौर पर जाना जाता था। एक नागरिक जन्मजात पैट्रिशियन या प्लेबियन हो सकता था, जिस क्षेत्र में आपने जन्म लिया है आप वही रहोगे ये माना जाता था, कभी भी आपका क्षेत्र चेंज नहीं हो सकता ये भी माना जाता था। पैट्रिशियन जो था आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक रूप से दबंगों का समूह होता था, उनका अधिपत होता था आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से, राजनीतिक रूप से, जो भी ये क्षेत्र थे इनके ऊपर में उनका अधिपत देखा जाता था। पैट्रिशियनों के अंदर में जो व्यक्ति को जन्म लेते ही धन, राजनीतिक अधिकार और उच्च सामाजिक हैसियत मिल जाते थे, ठीक है, तो जिससे आपको अब समझ में आता होगा कि जो पैट्रिशियन हुआ करते थे वो उच्च वर्ग के लोग हुआ करते थे, क्योंकि जन्म के साथ में उनको धन, राजनीतिक और राजनीतिक अधिकार के साथ साथ में उच्च सामाजिक जो हैसियत होता था वो उन्हें प्राप्त होता था। रोमन में जो धर्म पर एकाधिकार किसका होता था, पैट्रिशियनों का एकाधिकार माना जाता था धर्म के ऊपर में, ठीक है, इस तरीके से ये लोग प्लेबियनों को अपना अधिकार इस प्रकार से रखते थे, मतलब अपने अधिकार क्षेत्र के अंदर में रखते थे, प्लेबियनों को अपने अंदर रखते थे, नीचे रखते थे, ठीक है। प्लेबियनों को अगर आप देखोगे सीनेट का सदस्य नहीं बनाया जाता था, जो भी सांसद होते थे सीनेट का सदस्य उन्हें नहीं बनाया जाता था। इसमें केवल, इसमें जो सदस्य केवल पैट्रिशियन, पैट्रिशियन लोग ही हुआ करते थे। अरब में जो सीनेट के सदस्य की जो संख्या होती थी वो 300 होती थी, बाद में इसको बढ़ाकर 600 कर दी गई थी, ठीक है। सीनेट के जो सदस्यों का चुनाव होता था उसमें इनके ही सदस्य, इनके सदस्य ही कर सकते थे, मतलब सीनेट के सदस्य कौन चुन सकता है, पैट्रिशियन ही चुन सकते थे, पैट्रिशियन के लोग ही सदस्य बनेंगे और वही चुन सकते थे। चुनने का आधार जो अधिकार था प्लेबियनों को नहीं दिया जाता था, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अतिरिक्त में नए सदस्यों का चुनाव वो खुद करते थे, अगर किसी को नया ऐड करना है तो वो खुद कर सकते थे।
प्लेबन, प्लेबियनों को इनमें से कोई योगदान नहीं होता था, ना ही वो सदस्य चुन सकते, ना ही वो वोट डाल सकते उसके लिए, ना ही उसको जिता सकते, किसी भी तरह का कोई अधिकार नहीं होता था। आरंभ में जो सीनेट के जो सदस्य हुआ करते थे वो उन शक्तिशाली परिवारों के मुखिया हुआ करते थे जो राजतंत्र का जिन्होंने अंत किया था। मतलब जिस तरीके से राजतंत्र का अंत हुआ, आपको पता होगा फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको बताया था कि रोमन साम्राज्य के अंदर में गणतंत्र व्यवस्था थी और गणतंत्र व्यवस्था जैसे जिसने आरंभ किया या राजतंत्र का जिसने अंत किया था, उन्हीं परिवार के लोगों का वो मेन शक्तिशाली परिवार के तौर पर उनको जाना जाता था। उनके सदस्य ही सीनेट के अंदर में रूल करते थे। यहाँ पे एग्जांपल अगर आप लेके चलोगे तो यहाँ पे आज के समय में भारत के अंदर में जो गांधी परिवार है उसको लेके चल सकते हो, और गांधी परिवार जैसे और भी बहुत सारे परिवार है जिनके थ्रू आप यहाँ पे एग्जाम्पल लेके चल सकते हो। जैसे भारत के आज़ादी के अंदर में नेहरू जी का बहुत अच्छा खासा योगदान रहा, गांधी जी का बहुत अच्छा खासा योगदान रहा, जिसके बदौलत आज वो अपना अधिकार समझते हैं। उनके शक्तिशाली परिवार है गांधी परिवार, वो अपना अधिकार समझते हैं। वो सोचते हैं कि यार मेरे फादर प्रधानमंत्री थे, मेरे के फादर के फादर प्रधानमंत्री थे, मेरी मदर की मदर प्रधानमंत्री थी, ठीक है, तो वो ये मान के चलते हैं कि यार हम क्यों नहीं प्रधानमंत्री बन सकते। तो अपने आप को ही वो उसके लिए मतलब मानते हैं कि मैं ही इसका दावेदार हूँ, प्रमुख दावेदार मैं ही हूँ, मेरे जैसा कोई कॉम्पिटिटर नहीं है, ये मानकर चला जाता है। आज के समय में भी अगर आप सही से डिटेल में एनालाइज करोगे, पार्टी लाइन से अलग हटकर कि आप कांग्रेस को सपोर्ट करते हो, बीजेपी को सपोर्ट करते हो, अगर इससे अलग हटकर आप देखोगे तो ये देखने के लिए आपको मिलेगा। सेम चीज़ ये सिर्फ मैं कांग्रेस पार्टी के साथ के राहुल गांधी या किसी चीज़ के लिए नहीं कह रहा, बाकी और भी बहुत सारी पार्टियां हैं जहाँ पे जो पूरा जो परिवारवाद है ना वो चलता है, वहाँ पे आपको ये चीज़ देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लॉजिक रहता है कि भैया राजतंत्र का अंत हमने किया ना, तो हमारा पूरा जो परिवार है वो मुखिया रहेगा और वही सीनेट के अंदर में पार्टिसिपेट करेगा, ये चीज़ें मानकर चली जाती है। सीनेट की जो सदस्य सदस्यता होती थी आजीवन होती थी, अगर एक बार आप सीनेट बन गए तो आप आजीवन सीनेट रहोगे, ये मानी जाती थी, उसकी सदस्यता कभी भी खत्म नहीं होती थी। इनके पास में विशेषाधिकार हुआ करते थे जो प्लेबियनों के पास नहीं हुआ करते थे। पैट्रिशियन बड़े भूपति हुआ करते थे, बड़े बड़े भूपतियों के तौर पे उनको जाना जाता था। जब इन समय रोमन गणतंत्र पर इनका शासन होता था, ठीक है, रोमन गणतंत्र के ऊपर में पूरी तरह से पैट्रिशियनों का अधिकार होता था, जो सीनेट के सदस्य होने के कारण से इन्हीं को मिला हुआ था। तीन सौ सड़सठ तक केवल पैट्रिशियन ही काउंसिल बन सकते थे। तीन सौ सड़सठ के में एक लंबे संघर्ष के फलस्वरूप पैट्रिशियनों को एक पद प्लेबियनों के लिए छोड़ दिया गया। जब तीन सौ पैंसठ, तीन सौ सड़सठ के अंदर में, 367 के अंदर में क्या होता है, जब विद्रोह होने लगता है, प्लेबियनों और पैट्रिशियनों के बीच में विद्रोह होने लगता है, जब उनके बीच में चीजें खराब होती है, तो क्या कहा जाता है कि चलो ठीक है, एक पद आपके लिए छोड़ दिया जाता है, उस पद का चुनाव आप खुद कर सकते हो। पर वो भी एक सिर्फ औपचारिक बना हुआ था, क्योंकि पैट्रिशियनों का चुनाव जो प्रक्रिया का नियंत्रण पूरी तरह से उन्हीं के हाथ में होता था, ठीक है। जैसे प्लेबियनों के लिए एक पद छोड़ा गया कि आप इसके ऊपर अपना एक बंदा अपॉइंट कर सकते हो, पर वो भी सिर्फ औपचारिक इसलिए बना रहा क्योंकि चुनाव प्रक्रिया पे पूरी तरह से नियंत्रण इसका होता था, पैट्रिशियनों का माना जाता था।
और वे अपने मन मुताबिक सदस्यों को चुनाव करते थे। चाहे आप बात करो पंडित का, पुरोहित का, अगर चुनाव की बात करो तो उसका भी पूरी तरह से नियंत्रण किसका होता था? पैट्रिशियनों के हाथ में ही नियंत्रण रहता था। ठीक है, आपको ना देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन के अंदर में गड़बड़ क्या होता है, अगर मैं पीछे के अभी ईयर की, पीछे लास्ट ईयर की कुछ बात करूं तो जब ये क्वेश्चन बनकर आता है पैट्रिशियन और प्लेबियन का, तो बच्चे सब भूल जाते हैं कि दोनों के अंदर में अंतर क्या होता है। तो पैट्रिशियन जो था उच्च वर्ग था, जो पूरी तरह से डोमिनेट करता था सोसाइटी के अंदर में, पर वहीं पर आप बात करो प्लेबियनों का तो वह निम्न वर्ग के तौर पे था जिसको दबाया जाता था। ठीक है, एक तरीके से ये आप समझ के चल सकते हो, जिसके बेसिस पे आप अपना अपना आंसर लिख सकते हो। पैट्रिशियन के अंदर में समस्त राजनीतिक सत्ता अपने हाथ में लेने का प्रयास कर रहे थे, प्लेबियन दबा रहे थे तथा उनकी राजनीतिक, मतलब प्लेबियनों को दबाया जाता था तथा उनकी राजनीतिक सत्ता में भागीदारी होनी चाहिए, ये मांग की जाती थी। गणतंत्र की स्थापना के बाद में पैट्रिशियनों ने जो व्यवस्था अपनाई उसे प्लेबियनों का कोई हक जगह नहीं दिया गया, हक नहीं दिया गया। ठीक है, प्लेबियनों को हर क्षेत्र में दबाया जाना चाहते थे, दबाना चाहते थे। सभी सभा के अंदर में सब मन मुताबिक अध्यक्ष चुनाव होता था, सभा की कार्यवाही को नियंत्रित करने का प्रयास किया जाता था। सभा में एक सदस्य का मत आधार पर मतदान नहीं किया जाता था, मतलब ये सभी सदस्य एक जैसे हों, सभी का आधार हो, ये इसके बेसिस पे मतदान नहीं होता था। सभा में एक सदस्य के मत के आधार पर मतदान नहीं किया जाता था, मतलब एक सदस्य ने ये बोला तो उसी के आधार पर मदद कर दी, ऐसा नहीं देखा जाता था। ये भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहता है। इस प्रकार आम आदमी मूक दर्शक के भांति नजर आता है, जो वहां पे आम जनता थी मूक दर्शक बन जाती है। अधिकांश सदस्यों की इसमें जो भागीदारी होती है वो औचित्य नहीं बचता है, औचित्य नहीं रहता, सही नहीं रहता, ये भी माना जाता है। पैट्रिशियनों का जो दबदबा था सभा पर भी बना रहता है और वो उसको लीड करते हैं, आगे बढ़ाते हैं, ये भी यहाँ पे देखा जाता है। पैट्रिशियनों ने प्लेबियनों को हर क्षेत्र में दबाने की कोशिश करी, अपना वर्चस्व कायम करने की कोशिश करी, जिसकी प्रक्रिया क्या, जिसके जिसके कारण से जो पूरा प्रयास देखने के लिए मिलता है आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक आदि क्षेत्र में पैट्रिशियनों ने केवल अपना अधिकार चाहते थे, जिसके कारण से सारी चीजें की जाती थी। अब देखो यहाँ पे हमने पढ़ा कि दो नागरिक व्यवस्था रोमन साम्राज्य के अंदर में देखने के लिए मिल जाती है, पैट्रिशियन और प्लेबियन। प्लेबियन जो था निम्न वर्ग था, जो दबा हुआ था, जिसको अधिकार नहीं मिल रहा था, किसी भी तरह का चुनाव लड़ने का अधिकार नहीं था, वो अपने लोगों को भेजने का अधिकार नहीं था। पर वहीं पर आप बात करते हो पैट्रिशियन होगा तो उनका पूरी तरह से अधिपत था, क्योंकि देखो उनके हाथ में पूरे धन जायदाद संपत्ति थी, ठीक है, वो अपने आप को एलिट अभिजात वर्ग के तौर पे जानते थे, जिसके कारण से उनको अधिकार भी मिलता था, एक्स्ट्रा अधिकार भी उनके पास में होता था, जिसका वो उपयोग इस प्रकार से किया करते थे। ठीक है, समझ में आता है। जो अगला टॉपिक हमारे यहाँ पर शुरू होता है कोमिशियाई, जो कोमिशियाई क्यूरियाटा और सेंचुरियाटा क्या है, ठीक है, क्यूरियाटा और सेंचुरियाटा क्या है, ये ये भी टॉपिक जो है टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार यहाँ पे एग्जाम में पूछा जाता है कि कोमिशियाई क्यूरियाटा या फिर कोमिशियाई सेंचुरियाटा क्या है। तो यहाँ पे देखोगे ये दोनों क्या होती थी, नागरिक सभाएं के तौर पे जानी जाती थी। नागरिकों की जो सभा होती थी ना, प्लेबियन और पैट्रिशियन की, वो सभाओं के तौर पे इनको जाना जाता था, जो सभा के नाम होते थे, जैसे कहते हैं ना विधानसभा, राज्यसभा, ठीक है, जहां पे लोगों को लोग इकट्ठा होकर बैठते हैं, ठीक है, ग्रामीण सभा जहां पे ग्राम के लोग इकट्ठा होते हैं। तो उसी तरीके से क्रेमेशियाई क्यूरियाटा और सेंचुरियाटा दो अलग अलग नाम की सभाएं आयोजित की जाती थी।
जिसे कैमिशियाई बात करोगे, कॉमिशियाई जो कुरियाटा था, कुरियाटा के नाम से जाना जाता है, एक सभा को कुरियाटा के नाम से जाना जाता है, जिसमें पैट्रिशियनों की सत्ता में आने से कुलीन तंत्रीय शासन स्थापित होने के साथ में कॉमिशियाई क्यूरियाटा का महत्व घट गया। ठीक है, जैसे ही कुलीन तंत्र का शासन व्यवस्था आता है तो वहां पे जो कुरियाटा के जो महत्व था उसको कम कर दिया जाता है। इसको समाप्त तो नहीं किया गया, परंतु इसकी ताकत जो थी पहले से घट जाती है। यह वांशिक संबंधों के आधारित सामाजिक इकाइयां थीं जिसको क्यूरियाटा कहा जाता था। वांशिक संबंधों के आधार पर मतलब क्या कि जो भी मेरे बाद मेरा पुत्र, उसके बाद उसका पुत्र, इसके आधार पर क्यूरियाटा का नियंत्रण किया जाता था। रोम के जो मूल निवासी थे वे इस क्यूरियाटा नामक इकाई में विभाजित हुआ करते थे। मूल निवासियों को इसमें डिवाइड किया जाता था। क्यूरियाटा एक ऐसा था जिसमें पैट्रिशियन और प्लेबियन दोनों क्षेत्रों को, दोनों को शामिल किया जाता था। दोनों जो नागरिक व्यवस्था थी, जो दोनों नागरिक विभिन्नताएं थी, दोनों को इसके अंदर में रखा जाता था। आरंभ में रोम सम, रोम ने तीस क्यूरिये थे जो कबीलों में बट बट रहे थे। ठीक है, सभा में पैट्रिशियनों के मुताबिक उन मन मुताबिक अध्यक्ष चुनना, चु, चु, चुनाव करना और कॉमिशियाई क्यूरियाटा की कार्रवाई को नियंत्रित करते थे। जैसे पैट्रिशियन लोग क्या करते थे, अपने हिसाब से जो कुरियाटा है उसके अंदर में अध्यक्ष को चुन लिया, चुनाव करवाया, जो भी सदस्य उसका चुनाव वो खुद ही करते थे। और कोई भी टॉपिक पे डिबेट चल रहा है तो अपने हिसाब से उसको नियंत्रित करते थे। ठीक है, अपने हिसाब से लोगों के थ्रू वो काम करवाया करते थे, क्योंकि पूरा जो सत्ता था वो पैट्रिशियनों के हाथ में होता था, जिसके कारण से जो भी चुनाव होना था, मन मुताबिक अध्यक्ष का चुनाव करना या बाकी सदस्यों का चुनाव करना, वो पैट्रिशियनों के हाथ में हुआ करता था। ठीक है, अगर आप आगे बात करोगे तो ये सभा जो होती थी एक सदस्य के मत के आधार पर नहीं किया जाता था। क्यूरियाटा सामूहिक रूप से मत देना होता था, जबकि क्यूरिया के एक विचार के साथ में एक व्यक्ति हो सकता था, मतलब किसी को भी आप सपोर्ट कर सकते हो कि ये सही बोल रहा है तो मैं इसके साथ में खड़ा हूं। पैट्रिशियन कुलीन वर्ग, वर्ग कुलीन, पैट्रिशियन जो था कुलीन वर्ग कुलीन, वर्ग कुलीन संबंधों का उपयोग करके अपने क्यूरिये को प्रभावित कर लेते थे। ठीक है, ये समस्त क्यूरिये को प्रतिनिधित्व करते थे और अपनी बात सामने रखते थे। जैसे जो क्यूरियाटा जो होता था पैट्रिशियनों के संबंध, जैसे आप देखोगे तो उनका एक प्रतिनिधित्व बनाया जाता था कि ये आपको लीड करने वाला है, और उसके बेसिस पे ही वो अपनी चीजें रखता था सामने, अपने लोगों को अट्रैक्ट करता था, उसके हिसाब से उसको प्रतिनिधित्व करता था। उसके जब इस तरीके से चल रहा है, जैसे मान लो मैंने ही अध्यक्ष चुना, ठीक है, पपेट डमी कहते हैं ना, सबसे बड़ा एग्जांपल अगर आप देखोगे तो इंद्र मनमोहन सिंह की सरकार के अंदर में क्या हुआ, सोनिया गांधी एक बैक साइड थी कि उन, वो कुछ नहीं कर रही हैं, मेन फेस कौन है, डॉक्टर मनमोहन सिंह, पर वो पीठ पीछे राहुल गांधी सोनिया गांधी पूरे सरकार को चलाती थी। तो सेम चीज ये था, किसने बनाया भैया मंत्री तुम्हें, तो पैट्रिशियनों ने बनाया। तुम काम किसके लिए करोगे, तो पैट्रिशियनों के लिए करोगे। प्लेबियन का कोई रोल है यहाँ पे नहीं, क्योंकि भैया यहाँ पे जितने भी सदस्य हैं किसके हैं, पैट्रिशियनों के हैं। सदस्य चुनने का अधिकार किसके पास है, पैट्रिशियनों के पास है। वोट डालने का अधिकार किसके पास है, पैट्रिशियनों के पास है। जो भी आप डिबेट रखोगे, बातचीत करोगे वो कौन उसको जज करेगा, पैट्रिशियन जज करेंगे। तो इसके कारण से जितना भी प्रतिनिधित्व था पैट्रिशियनों के हाथ में आ जाता है। इस प्रकार से जो आम जनता थी वो मूक दर्शक बन जाती है, वो कुछ बोल नहीं पाती है, कुछ कर नहीं पाती है, यहाँ पे ये देखा जाता है। धीरे धीरे जो अधिकांश लोग थे वो भागीदारी नहीं ले पाते हैं, इसको औचित्य नहीं मानते हैं, उसको नहीं समझ पाते हैं, ठीक है। और सभा के सत्रों के अंदर में भाग लेना, विचार विमर्श करने के लिए प्रत्येक क्यूरिए के लिए केवल जो एक सदस्य प्रतिनिधित्व के रूप में भेजा जाता था। हर एक क्यूरिए के लिए एक सदस्य वहां पे प्रतिनिधित्व के रूप में जाता था, जहां पे सभा में भाग ले सकते थे। क्यूरियाटा भी असमानता के आधार पर संरचना थी, आधारित संरचना थी, ठीक है। यह उम्मीद थी कि नहीं की जा सकती थी कि यह प्लेबिनों को हित के लिए रक्षा करेगी, इनके हित के लिए खड़ी होगी, ये नहीं माना जाता था। प्लेबिनों ने एक नई सभा बनाने के लिए दबाव डालना शुरू किया। इनके लिए नागरिक को फिर से अलग अलग समूह में बांटा गया। अब देखो सबसे पहले क्या होता है, अगर आप स्टार्टिंग से बात करोगे, रोमन साम्राज्य का जैसी विकास हुआ, विकास के लिए उन्होंने क्या किया, विस्तार की नीति अपनाई, भाई अपने साम्राज्य का विस्तार किया, धीरे धीरे क्षेत्र का विस्तार करते चले गए। क्षेत्र का जब विस्तार हुआ तो क्षेत्र के विस्तार करने में लोगों को बंधक बनाया गया, ठीक है, तो उससे दास प्रथा का बढ़ोतरी हुई। दास प्रथा का बढ़ोतरी हुई तो जो साम्राज्य के अंदर में लोगों की जो मेन इन जो जरूरतें थी वो बढ़ती चली जाती हैं, जिसके लिए क्या दासों को फोर्स किया गया कि आप अर्थव्यवस्था को ग्रो करने के लिए ज्यादा से ज्यादा पैदावार करो, अलग अलग क्षेत्र में काम करो, ये चीजें रही। जो नागरिक व्यवस्था था, अब नागरिक व्यवस्था दो पार्ट में बढ़ते चला गया। जो एक वर्ग जो सबसे ज्यादा संपन्न वर्ग था, जिसको हम एलिट वर्ग या अभिजात वर्ग के तौर पर देखते हैं, दूसरा वर्ग क्या था, निम्न वर्ग, जो मजदूर वर्ग के अंदर में आता था। तो उनको क्या करा गया कि उनको अलग रखा गया, बाकी हर चीजों पर उनका नियंत्रण किया गया। जो नागरिक व्यवस्था बनाई गई, ठीक है, उसके अंदर में भी क्या हुआ, पैट्रिशियनों के पास में ज्यादा अधिकार दिए गए, प्लेबियनों के पास में अधिकार नहीं थे, जिसके कारण से क्या था कि वो पार्टिसिपेट तो करते थे सभाओं के अंदर में, पर उनका उस तरह का रोल वहां पे नहीं देखा जाता था। जिसके बाद वो लास्ट के अंदर में एक नई सभा का बनाने का प्रस्ताव रखते हैं और उसके लिए वो विद्रोह करना शुरू करते हैं। अगर मैं आगे बात करूं तो यहाँ पे सेंचुरियाटा के अंदर में आप बात करोगे तो प्लेबिनों का ने ये दबाव के चलते में उनकी जो सभा का नाम था वो कैमिशियाई सेंचुरियाटा के नाम से उनको रखा गया, ठीक है, कोमिशियाई सेंचुरियाटा। इसमें जो कोमिशियाई है कोरियाटा की तरह दोनों क्षेत्रों के अंदर में पैट्रिशियन और प्लेबियन दोनों के नागरिक शामिल होते थे। उसमें भी दोनों के नागरिक, जो पहला वाला जो मैंने पैट्रिशियन क्यूरियाटा बताया था उसके अंदर में भी दोनों नागरिक शामिल होते थे, पैट्रिशियन और प्लेबियन दोनों नागरिक शामिल होते थे। इसके अंदर में दोनों नागरिक को इनके अंदर में इंक्लूड किया जाता था। दोनों सभाओं के जो मुख्य अंतर होते थे उसको अगर आप देखोगे तो दोनों में श्रेणियों के श्रेणियों के नागरिक अलग अलग ढंग से बटे हुए थे, समूहों में बटे हुए थे, जिसके बेसिस पे वो पार्टिसिपेट करते थे। जिस व्यक्ति जिस श्रेणी का है, जिस समूह का है, उसके हिसाब से वो पार्टिसिपेट उसके अंदर में करते हुए दिखता था।
जो सेंचुरियाटा था, नागरिकों की सेंचुरी को सौ से सौ की संख्या में समूह में बनाया हुआ था। जो सेंचुरियाटा का नाम सौ की संख्या में पड़ा था कि एक समूह के अंदर में सौ लोग रहेंगे, जिसके कारण से यहाँ पे सेंचुरियाटा सेंचुरी के नाम पर रखा गया था। सेंचुरी सेंचुरी जो था राम की एक सबसे छोटी इकाई के तौर पे देखा जाता था, मतलब एक पूरा जो क्रियाटा व्यवस्था है, जो नागरिक नागरिक व्यवस्था है, उसकी सबसे छोटी इकाई के तौर पे देखा जाता था, जिसमें सौ सदस्य होते थे, परंतु इनकी व्यवहार में इनकी संख्या कम से ज्यादा कम था ज्यादा हो सकती थी, ठीक है, यहाँ पे ये भी माना जाता है। आरंभ में एक नई सैन्य इकाई के तरह पे होती थी, ठीक है। सेंचुरी सेंचुरी की जो संख्या होती थी वन नाइन थ्री थी, उसमें पांच वर्गों में बांटा गया था, ठीक है। इसमें विभिन्न आधार की संपत्ति होती थी। आधार संपत्ति जो बांटने का जो आधार होता था तो संपत्ति को माना जाता था। संपत्ति के आधार पर इनका विभाजन किया जाता था कि जिसके पास कितनी संपत्ति उसके हिसाब से वो लोगों को बांटा जाता था। मान लो आप ना गरीब वर्ग में भी पैदा हुए, निम्न वर्ग में भी पैदा हुए, पर अगर आपके पास संपत्ति है तो आपको अपने आप अभिजात वर्ग का सम्मान मिलेगा, अभिजात वर्ग के अंदर में आपको ऐड किया जाएगा, ठीक है। यह विभाजन आसान नहीं था, इसके अंदर में संपत्ति के आधार पर विभाजन किया जाता था। अधिकांश सेंचुरी सेंचुरी जो थे पहले तीन वर्गों में रखा गया था, जिसमें अभिजात वर्ग बड़े भूपतियों को रखा जाता था। कोमिशियाई सेंचुरियाटा में सेंचुरी के जो एक प्रतिनात्मक इकाई के तौर पर जाना जाता था। प्रत्येक सेंचुरी में नागरिक की संख्या समान नहीं होती थी। सेंचुरी के पहले दो वर्गों में नागरिक कम नागरिक हुआ करते थे। इसमें नागरिकों को पोलेट्री कहा जाता था, पोलेट्री का के तौर पे जाना जाता था। यह सबसे निचला वर्ग था। इसमें लोगों को इसमें लोगों को सबसे अधिक थे, लोग सबसे अधिक थे, परंतु उनको केवल एक सेंचुरी ही दी जाती थी, ठीक है। जो सबसे निचला वर्ग होता था ना, उसके अंदर में लोगों की संख्या तो अधिक होती थी, पर उसके अंदर में जो सेंचुरी होती थी कि कितने सेंचुरी दी जा रही है, कितने समूहों में बांटा जा रहा है, तो उनको एक ही समूह में रखा जाता था। इस प्रकार इन लोगों का सभी जो सभा होते थे, सभा प्रतिनिधित्व को पर्याप्त नहीं थे और उनकी भागीदारी भी मायने नहीं रखती थी, ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंस नहीं है, आप एक ही व्यक्ति को जाना है, मतलब अल्टीमेटली आप एक ही व्यक्ति को ए, चुन रहे हो, ठीक है, इतनी बड़ी सभा के अंदर में, तो उसके कारण से वो इतना मायना नहीं रखता था कि हमें पार्टिसिपेट करना है या नहीं करना है, ठीक है। तो ये भी यहाँ पे देखा जाता है। सेंचुरियाटा के प्रत्येक सेंचुरी के आधार पर वोटों का निर्णय लिया जाता था, ठीक है, एक ना कि एक व्यक्ति के मत के आधार पर किया जाता था, जो यहाँ पे प्लस पॉइंट के तौर पे देखा जाता है। इस प्रकार अभिजात वर्ग और बड़े भूपतियों के पास कम संख्या होने के बावजूद भी अधिक मत होने का प्रावधान होता था। इस प्रकार कार्यवाही पर भी पैट्रिशियनों का नियंत्रण रहता था। देखो अब यहाँ पे क्या हुआ कि उन्होंने जब पूरा जब ये विद्रोह होना शुरू होता है तो बोलते हैं चलो ठीक है, तुम्हें दूसरा समूह चाहिए, दूसरा समूह बना देंगे, दूसरा समूह का नाम चाहिए, नाम हम दे देंगे। तो नाम इनको खुद नहीं रखने देते, वो खुद रखते हैं। तो नाम क्या रखते हैं भैया, तो सेंचुरी आटा के नाम से रखा जाता है। सेंचुरी आटा के अंदर में क्या होता है, तुम्हें अधिकार चाहिए, चलो हम दे देंगे, पर इस तरीके से नहीं, इस तरीके से अधिकार रहेगा। पहले उन्होंने बोला वोटिंग का अधिकार चाहिए, ठीक है वोटिंग का अधिकार देंगे। तो उन्होंने बोला कि हम समूहों में बांटेंगे। सेंचुरी आटा मतलब क्या, सौ लोगों का एक समूह बनाएंगे।
और सबसे जो ज़्यादा लोग थे उनको एक समूह में डाल दिया, जो निम्न वर्ग था उनको एक समूह में डाल दिया, बाकी उनके पास में, ठीक है, जैसे मान लो सौ लोगों का उन्होंने बोला एक समूह बनाएंगे, ठीक है, टोटल जो लोगों की संख्या है दस हजार है, जिसमें एलिट वर्ग और निम्न वर्ग दोनों को मिलाकर दस हजार है। अब जो एलिट वर्ग है वो टोटल चार ही हजार है, ठीक है, और जो जो दूसरा लेबर वर्ग है, जो दूसरा निम्न वर्ग है, वो टोटल छह हजार है, ठीक है, दस हजार के लिए छह हजार है। तो इन्होंने क्या किया कि एलिट वर्ग वाले को बोला कि ठीक है आप तुम पचास पचास लोगों का पूरा समूह बना लो, ठीक है, और चार हजार आपके हो जाएंगे, जितना ग्रुप बनेगा पचास साठ जो बनेगा वो आपका ग्रुप हो जाएगा। सेम इसी तरह से एलिट वाले को कहते हैं ठीक है आपको सौ सौ का था ना, तो सौ सौ के हिसाब से आप ग्रुप बना लो। तो सौ सौ के हिसाब से अगर ग्रुप बनाएगा तो ज़्यादा साठ ग्रुप बना, पर यहाँ पे अगर पचास पचास के हिसाब से बनाता है तो चालीस या मतलब साठ, मतलब ज़्यादा बन जाएगा, चार सौ करीब में जो भी है वो ग्रुप बन जाएगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मान के चलते हैं तो चार सौ लोगों का ग्रुप बना, जब वोटिंग हुआ किसी भी चीज़ के लिए तो यहाँ पर जो जो पेट्रिशियन है, जो पैट्रिशियन लोग हैं, जो संख्या कम है पर फिर भी वहां पे ग्रुप ज्यादा है, तो इसके कारण से जब भी वोट डालना होगा तो ये 400 वोट डाल पाएंगे, फॉर एग्जांपल मान के चलते हैं, पर वहां पर जब इनकी बात आएगी तो ये सिर्फ 200 या 250 वोट डाल पाएंगे। तो कोई भी रूल होगा, कोई भी रूल पास करना है तो कौन जीतेगा भैया, पैट्रिशियन जीतेंगे। तो सेम चीज यहाँ पे देखा जाता है। ये जो सभा है 450 ईसा पूर्व के आसपास बनी थी। जब तक रोम में गणतंत्र रहा यह सभा बनी रही। यह सभी जो काउंसिल हुआ करते थे सेंसस सेंसस का चुनाव क्या करती थी, सारे कानून यहीं पर पास किए जाते थे। युद्ध और शांति की घोषणा भी इस सभा का विशेषाधिकार में शामिल किया जाता था। सेंचुरियाटा एक सैन्य इकाई के भांति क्यूरियाए मतलब सैन्य भांति के सैन्य इकाई के तौर पे इसको जाना जाता था, उसको ट्रीट किया जाता था। इसके अंदर में आप बात करोगे दोनों में प्लेबियनों और पैट्रिशियनों को शामिल किया जाता था। सेंचुरियाटा समूह को सौ से सौ के आधार पर बांटा गया था, जबकि क्यूरियाटा में क्यूरिये जो होते थे उनको क्यूरिये के आधार पर बांटा जाता था, कितने क्यूरिये हैं उसके आधार पर इनको यहाँ पे डिवाइड किया जाता था। इनकी जो संख्या होती थी इसके अंदर में अंतर होता था, क्यूरियाटा के अंदर में अस्सी या फिर सेंचुरियाटा के अंदर में वन नाइन थ्री रखा जाता था। जैसे मैंने बताया टोटल आपको कि एक राज्य के अंदर में टोटल दस हजार लोग हैं, ठीक है। वहीं पर यहाँ पे बोला गया कि भैया जो क्यूरियाटा है, जो मतलब प्लेबी पैट्रिशियन लोग हैं, उनका जब बांटा जाएगा तो टोटल पैट्रिशियनों की संख्या कितनी हो गई, पैट्रिशियनों की संख्या मानी गई चार हजार, प्लेबियनों की संख्या कितनी मानी गई तो छह हजार, टोटल दस हजार के लिए छह हजार यहाँ पे मानी गई। अब यहाँ पे बोला गया कि पैट्रिशियनों को अगर बांटा जाएगा तो यहाँ पे अस्सी के आधार पर बांटा जाएगा, अस्सी से अस्सी के आधार पर एक ग्रुप के अंदर में अस्सी लोग रहेंगे। पर वहीं पे अगर प्लेबियनों को बांटा जाएगा तो वहां पे एक ग्रुप के अंदर में वन नाइन थ्री लोग रहेंगे, एक सौ तिरानवे लोग रहेंगे और उसके आधार पर बांटा जाएगा। और हर ग्रुप से एक बंदा ही वोट डाल पाएगा, ये भी चीज रखा गया। तो भैया अल्टीमेटली जीतेगा कौन, पैट्रिशियन जीतेंगे, प्लेबियन तो हारेंगे। तो ये चीजें यहाँ पे रखी गई, ठीक है। वहीं दूसरी ओर क्यूरियाटा से अधिक सेंचुरियाटा के पास थे, ठीक है। अगर आप नागरिक देखोगे क्यूरियाटा से अधिक सेंचुरी के पास में थे। और काउंसिल का जो सेंसर का चुनाव होता था, युद्ध शांति की घोषणा होती थी, इनके अधिकार क्षेत्र में वो आता था, ठीक है। ये समझ में आता है।
तो ये पूरा यहाँ पे वीडियो था, सेकंड चैप्टर हमारा जो UNIT 6 था, सेकंड पार्ट यहाँ पे खत्म होता है। अगर किसी भी स्टूडेंट के अंदर में कोई मन में कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो, कंफ्यूजन हो, समझ में नहीं आए तो वो कमेंट बॉक्स के अंदर में क्वेश्चन रेज कर सकता है। यहाँ पे एक रिक्वेस्ट ये भी करूंगा, अगर आपको पीडीएफ चाहिए इसका तो डायरेक्ट टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, वहां से मिल जाएगा। नहीं तो सबसे ईजीएस्ट क्या है, आप The E Nub ब्लॉग पोस्ट पे जा सकते हैं, ब्लॉगर पे जा सकते हैं, वहां से डायरेक्ट ब्लॉग उठाकर आप कोई स्टडी कर सकते हैं। पीछे के जितने भी चैप्टर्स मैंने करवाए हैं सभी के आपको ब्लॉग वहाँ पे मिल जाएंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट, वहाँ से आप स्टडी कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ से आप ले सकते हैं अगर आपको टेलीग्राम पे ग्रुप पे नोट्स नहीं मिलता है तो। और सबसे इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट ये करूंगा दोस्तों कि जितने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, NubInfo को सब्सक्राइब करें जहां से आपको IGNOU से रिलेटेड जो भी कॉलेज की इन्फॉर्मेशन हो वो मिल जाएगा। The E Nub को सब्सक्राइब करें जहां से आपके कॉलेज की जो भी अपडेट है, जिस तरह से चल रहा है, जो सिलेबस है जहां पे मैं पढ़ा रहा हूं आपको, वो अपडेट यहाँ पे आपको टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूंगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.